नमस्कार, मैं हूं विवेक और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल विवेक मैथ्स पर। और आज के इस क्लास में हम लोग BRA Bihar university Muzaffarpur के द्वारा 300 क्वेश्चन का हिंदी MODEL QUESTION BANK जो जारी किया गया है उसी का हम आंसर लेकर आया हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को शुरू करते हैं। और क्लास शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज हम क्वेश्चन नंबर एक से थर्टी फाइव तक, यानी क्वेश्चन नंबर एक से पैंतीस तक का आंसर देखेंगे। तो चलिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर क जो था दिया है लमही, ख रामनगर, ग मगहर और घ मिर्जापुर। तो प्रेमचंद का जन्म जो हुआ था वह लमही में हुआ था। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में क्या बोला है कि प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या है? प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या था? तो प्रेमचंद का वास्तविक नाम हमारा था धनपत राय था। एक क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या बोला है कि बड़े भाई साहब कहानी के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर ए, हम क ख ना बोल कर option number A B C D बोलेंगे क्योंकि हिंदी बोलने में कुछ दिक्कत है। तो चलिए ऑप्शन नंबर ए जो बोल रहा है Jaishankar Prasad, option number B Shivpujan Sahay, C Premchand, D Ugra. तो, तो बड़े भाई साहब कहानी के लेखक मुंशी प्रेमचंद है। Option number C is the correct answer. और क्वेश्चन नंबर चार, जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? Option number A Banaras, B Prayagraj, option number C Lucknow, D Kanpur. तो जयशंकर प्रसाद का जन्म बनारस में हुआ था। कहाँ हुआ था? बनारस में। जयशंकर प्रसाद का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो जयशंकर प्रसाद का जन्म, जन्म जो हुआ था वह हमारा अठारह सौ नवासी में, 1889 में हुआ था। मधुआ कहानी के लेखक कौन है? मधुआ कहानी के लेखक कौन है? Jaishankar Prasad, B Premchand, C Sudarshan, D Kaushik. तो मधुआ कहानी के लेखक कौन है? तो मधुआ कहानी के लेखक हमारे जयशंकर प्रसाद है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात को देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सात में क्या बोल रहा है कि प्रेमचंद का जन्म किस वर्ष हुआ था? प्रेमचंद का जन्म किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन नंबर क अठारह सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ पचासी, ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ नब्बे, ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ पंचानवे। तो प्रेमचंद का जन्म अठारह सौ अस्सी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही है।
प्रेमचंद का निधन किस वर्ष हुआ था? तो प्रेमचंद का जन्म अठारह सौ अस्सी में हुआ था, उनका निधन उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आठ का। प्रेमचंद का सॉरी, प्रसाद प्रसाद का निधन कब हुआ था? प्रसाद कहने का मतलब होता है कि ये प्रसाद का निधन कब हुआ था? तो प्रसाद का निधन उन्नीस सौ नौ का ए हो जाएगा, उन्नीस सौ सैंतीस। प्रसाद का निधन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था प्रसाद का। चलिए क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। प्रसाद किस युग के रचनाकार हैं? तो प्रसाद जो थे वो छायावादी युग के रचनाकार थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में बड़े भाई साहब कहानी में किसको महत्व दिया गया है? ए अनुभव को, बी पुस्तकीय ज्ञान को, सी खेल को, डी व्यायाम को। तो बड़े भाई साहब कहानी में खेल को महत्व दिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में क्या बोल रहा है कि ठाकुर सरदार सिंह किस कहानी के पात्र हैं? ठाकुर प्रसाद सिंह, ठाकुर सरदार सिंह, सॉरी प्रसाद नहीं है, ठाकुर सरदार सिंह किस कहानी के पात्र है? तो मधुआ कहानी के पात्र है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह, पंच परमेश्वर किसकी कहानी है? तो पंच परमेश्वर प्रेमचंद की कहानी है। किसकी है? पंच परमेश्वर प्रेमचंद की कहानी है। क्वेश्चन नंबर चौदह, सदगति कहानी के लेखक कौन है? तो सदगति कहानी के लेखक प्रेमचंद है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सवा सेर गे, गेहूं कहानी के लेखक कौन है? तो सवा सेर गेहूं के लेखक कहानी के लेखक प्रेमचंद है। ऑप्शन नंबर ख सही है। बड़े घर के बेटी कहानी के लेखक कौन है? ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या बोला है कि बड़े घर की बेटी की कहानी के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद है। सोलह का ऑप्शन नंबर सी सही है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, पूस की रात कहानी के लेखक कौन है? पूस की रात कहानी के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद है। पूस की रात कहानी के लेखक कौन है? सत्रह का डी। कफन कहानी के लेखक कौन है? कफन कहानी के लेखक भी प्रेमचंद है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखते हैं। क्वेश्चन उन्नीस में क्या बोला है कि आकाश दीप कहानी के लेखक कौन है? Option number A Premchand, B Prasad, option number C Kaushik, D Ugra. तो प्रेम आकाशदीप कहानी के लेखक प्रसाद है। ऑप्शन नंबर बी सही है। विराम चिन्ह कहानी के लेखक कौन है? विराम चिन्ह कहानी के लेखक प्रसाद है। क्वेश्चन नंबर, पुरस्कार कहानी के लेखक कौन है? पुरस्कार कहानी के लेखक भी प्रसाद है। क्वेश्चन नंबर बाईस, बसंत आ गया निबंध के लेखक कौन है? बसंत आ गया निबंध के लेखक कौन है? तो अच्छा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी है और बसंत आ गया के निबंध के लेखक। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तेईस में क्या बोला है कि बसंत आ गया किस प्रकार का निबंध है? बसंत आ गया किस प्रकार का निबंध है? तो ये विचार प्रधान निबंध है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म बलिया में हुआ था, उत्तर प्रदेश। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म उन्नीस सौ सात में हुआ था, option number C. Question number छब्बीस में मंदिर और राजभवन के लेखक कौन है? <clears throat> मंदिर और राजभवन के लेखक कौन है? तो ऑप्शन दिनकर जी हैं, ऑप्शन नंबर बी। दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? दिनकर का जन्म सिमरिया में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही है। तो दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? सिमरिया में, ट्वेंटी सेवन का ए। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को देखते हैं, ट्वेंटी एट। दिनकर की जन्म तिथि क्या है? तो दिनकर की जन्म तिथि तेईस सितंबर है। दिनकर का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो दिनकर का जन्म उन्नीस सौ आठ में हुआ था। क्वेश्चन नंबर तीस, संस्कृत के चार अध्याय किसकी कृति है? तो बेनीपुरी जी के हैं। Question number B, option number B correct है। थर्टी वन में दिनकर की प्रसिद्धि किस रूप में है? दिनकर की प्रसिद्धि किस रूप में है? तो कथाकार रूप में है। थर्टी वन का ऑप्शन नंबर सी, ओ सॉरी ये गलत है। थर्टी वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कवि रूप में है। दिनकर की प्रसिद्धि किस रूप में है? कवि रूप में है। ये गलत है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, कवि रूप में। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, बत्तीस, दुर्मुख खरगोश किसकी रचना है? तो थर्टी टू का हमारा आंसर ए हो जाएगा, महादेवी वर्मा। <clears throat> दुर्मुख खरगोश की रचना कौन है, ए, किसकी रचना है? तो महादेवी वर्मा जी की है। महादेवी वर्मा का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो इनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। महादेवी वर्मा किस युग की कवि है? तो महादेवी वर्मा छायावादी युग की कवि है। महादेवी वर्मा का जन्म किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन नंबर है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ आठ। तो ये चारों के चारों ऑप्शन गलत है। इनका जो जन्म हुआ था उन्नीस सौ सात में हुआ था। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के। तो फ्रेंड्स आज के क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर एक से थर्टी फाइव तक देखें और अगले क्लास में हम लोग थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स से आगे के आंसर देखेंगे। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं आपके नेक्स्ट क्लास में।